नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम gyaneshwar है और आपने देखना शुरू किया है Live Cities का विशेष कार्यक्रम सुबह की चाय। मैं दिल्ली में हूं और दिल्ली में जो खबरें हैं बिहार में nda के भीतर सीट शेयरिंग को लेकर, देखिए लोग कह रहे हैं कि जेडीयू और बीजेपी के बीच डील पक्की है, लेकिन जब से nitish kumar आए तब से जो पुराने सहयोगी हैं nda के, चाहे वो chirag paswan हो, pashupati paras हो, upendra kushwaha हो, उनकी नींद उड़ी हुई है और नींद उड़ना भी लाजमी है, वाजिब है। बताया ये जा रहा है कि chirag paswan बहुत गुस्से में है और इसी गुस्से की वजह से वे प्रधानमंत्री narendra modi की सभाओं में शामिल नहीं हुए थे। देखिए, chirag paswan का गुस्सा इस बात को लेकर है कि उनकी बातें सुनी नहीं जा रही हैं। उन्हें जो भरोसा दिलाया गया था nitish kumar के आने के पहले, उसे पूरा नहीं किया जा रहा है। तो फिर chirag paswan करेंगे क्या? chirag paswan अपनी जिद पर अड़े हैं और बीजेपी कह रही है देखिए हालात बहुत मुश्किल हैं और nitish kumar के आने के बाद सीटें बहुत लिमिटेड हैं। तो chirag paswan का गुस्सा, और chirag paswan ये चाहते हैं कि जो उनकी बातचीत हो वह प्रधानमंत्री narendra modi से हो और केंद्रीय गृह मंत्री amit shah से हो, वे और किसी तीसरे से बातचीत करना नहीं चाहते हैं। और देखिए जो दिल्ली की खबर है उसके मुताबिक chirag paswan की लोजपा और pashupati paras की लोजपा दोनों की सीटें फाइनल नहीं हुई है। और जो सबसे बड़ी लड़ाई है वह Hajipur को लेकर है। chirag paswan ने कह दिया है Hajipur तो हम किसी कीमत पर छोड़ने वाले नहीं हैं। यदि Hajipur छोड़ने की नौबत आई तो हम nda से नाता तोड़ सकते हैं और Hajipur में हम अपनी पार्टी से खुद चुनाव लड़ सकते हैं। chirag paswan को इस बात का भरोसा है कि यदि वे Hajipur से लड़े और उनके सामने पशुपति कुमार पारस मतलब उनके चाचा भी रहे तो वे चुनाव जीत जाएंगे, भले ही भाजपा और जदयू का साथ न हो। तो chirag paswan का गुस्सा बिल्कुल सातवें आसमान पर है और chirag paswan चाह रहे हैं कि उनकी सीटें क्लियर की जाए। यदि देखिए दिल्ली की हम बात करें और दिल्ली के पॉलिटिकल कॉरिडोर्स में जो चर्चाएं हैं वह chirag paswan के लिए तकलीफदेह है। chirag paswan की पार्टी के नेता अब भी मानने को तैयार नहीं है कि उन्हें पांच से कम सीटें दी जा रही है, वे तो छह की बात कर रहे हैं। लेकिन दिल्ली के पॉलिटिकल कॉरिडोर्स के जो एक्सपर्ट हैं, जो पॉलिटिकल पंडित्स हैं, वे यह अब नहीं मान रहे हैं कि chirag paswan को पांच सीटें मिलने जा रही है। वे तीन में भी मुश्किल बता रहे हैं और कह रहे हैं कि यदि Hajipur मिला तो उन्हें दो सीटों पर समझौता करना पड़ सकता है, लेकिन शायद chirag paswan इसके लिए तैयार न हो, क्योंकि उनका इंतजार तो तेजस्वी यादव भी कर रहे हैं और लालू यादव भी कर रहे हैं। ठीक इसी प्रकार का इंतजार महागठबंधन की ओर से मुकेश सहनी का भी हो रहा है। तो देखिए, जो दिल्ली के पॉलिटिकल कॉरिडोर्स में चर्चा है उसके मुताबिक chirag paswan को कह दिया गया है BJP की ओर से कि तीन सीटें आपको दी जा सकती हैं। जो प्रारंभिक संकेत है उसके मुताबिक उन्हें जमुई, उन्हें वैशाली और उन्हें खगड़िया सीट का Offer किया गया है। लेकिन chirag paswan की पसंद वैशाली सीट तो जरूर है, लेकिन वे जमुई से चुनाव नहीं लड़ना चाहते हैं, वे अपने पिता का उत्तराधिकार प्राप्त करना चाहते हैं और Hajipur लौटना चाहते हैं। तो Hajipur वे कैसे लौटेंगे, यह यक्ष सवाल है और यह लाख टके का सवाल है। देखिए, अब हम ये नहीं कह रहे हैं कि pashupati paras जो लड़ेंगे Hajipur से, यदि chirag paswan को सीट नहीं दी जा रही है, सिटिंग गेटिंग गो का फार्मूला ही लागू होगा, तो क्या pashupati paras अपनी पार्टी राष्ट्रीय लोजपा के प्रत्याशी होंगे? इस पर भी दिल्ली के पॉलिटिकल कॉरिडोर्स में संदेह है। लोग कह रहे हैं भाजपा बिहार में सत्रह से अधिक सीटों पर चुनाव लड़ना चाहती है और जो बातें हुई है, देखिए nitish kumar को किसी भी तरीके से वह बीजेपी जो है आज की तारीख में परेशान नहीं करना चाहती है। जो उम्मीदें लोग लगा रहे हैं कि दस सीटें और बारह सीटें ही सिर्फ जेडीयू को दी जा सकती है, जब सीट शेयरिंग का फार्मूला आएगा तो ये चर्चाएं फिजूल साबित हो सकती है और उन चर्चा पर भी अब विराम लग गया है, माफ कीजिएगा, उन चर्चाओं पर भी अब विराम लग गया है जो ये बातें कही जा रही थी कि nitish kumar को लड़ने के लिए यूपी में, अरुणाचल प्रदेश में और झारखंड में सीटें दी जा रही है। देखिए, nitish kumar ने स्पष्ट किया जब ये दोबारा nda में आए कि नहीं, हम जो लड़ेंगे, हमारा जो आधार है वह बिहार ही है और बिहार में ही लड़ेंगे। तो chirag paswan क्या करेंगे? chirag paswan ने यह फैसला कर लिया है और वह अपने समर्थकों से बार-बार कह रहे हैं, हम Hajipur तो नहीं छोड़ सकते हैं, Hajipur नहीं छोड़ेंगे भले ही nda छोड़ दें। यह BJP को तय करना है कि मुझे Hajipur देना है कि नहीं देना है। मेरे लिए nda से अधिक महत्वपूर्ण पिता का उत्तराधिकार प्राप्त करना है, पिता का वारिस बनना होना, होना है और जो Hajipur है वह मेरे पिता की कर्मभूमि है, इसलिए हम Hajipur तो नहीं छोड़ेंगे। तो अब देखने की बात यह होगी कि क्या Hajipur में चाचा भतीजे की लड़ाई होगी, क्या pashupati paras बदली हुई परिस्थितियों में अपनी ही पार्टी राष्ट्रीय लोजपा के प्रत्याशी होंगे या फिर उनकी पार्टी के उम्मीदवारों को, दावेदारों को कहा जाएगा कि आप बीजेपी के सिंबल पर चुनाव लड़िए? pashupati paras क्या फैसला करेंगे यह वक्त बताएगा। और अब वक्त में बहुत ज़्यादा समय नहीं रह गया है, 48 घंटे 72 घंटे में यह बातें तय हो जानी है। देखिए, nitish kumar के बारे में कहा जा रहा है कि वे निश्चिंत हैं, वे आश्वस्त हैं, क्योंकि बिहार में nda की सरकार बनने के पहले ही ये बातें तय हो गई थी कि लोकसभा चुनाव में सीटों का बंटवारा कैसे होगा। और आपको याद होगा कि देखिए, amit shah के स्तर पर या बीजेपी में और भी जितने पैमाने हैं, जितनी सीढ़ियां हैं, उनके द्वारा upendra kushwaha, जीतन राम मांझी और chirag paswan साथ में पशुपति कुमार पारस को आश्वासन दिया गया था। लेकिन अब यह आश्वासन पूरा होता नहीं दिख रहा है क्योंकि nitish kumar आ गए। और nitish kumar, देखिए, बीजेपी का यह मानना है कि जब बिहार में nitish kumar और बीजेपी साथ हो जाती है तो बाकी सारे जो हैं वे सिर्फ दही में जोरन का काम करते हैं। और बीजेपी यह मानती है कि बिहार को हम और nitish kumar मिलकर ही अकेले जीत सकते हैं। तो आज भी nitish kumar की ताकत को बीजेपी इस रूप में पढ़ने की कोशिश कर रही है, लेकिन chirag paswan की ताकत है। chirag paswan के साथ इस बात को भरोसा रखिएगा कि दलित सवर्ण एकता का साफ-साफ संयोग दिखाई पड़ता है। और 2020 के चुनाव में chirag paswan ने किसके लिए काम किया, किसका नुकसान पहुंचाया, साफ तौर पर nitish kumar कहते रहे हैं जब महागठबंधन की सरकार में थे कि chirag paswan बीजेपी के मोहरे थे और बीजेपी के मोहरे बनकर जेडीयू को नुकसान पहुंचाया। जो पॉलिटिकल एक्सपर्ट है वे कहते हैं कि यदि chirag paswan 2020 में अलग चुनाव न लड़ रहे होते और जेडीयू के उम्मीदवारों के खिलाफ चुनाव न लड़ाया होता तो जेडीयू को जितनी सीटें मिली 2020 के चुनाव में 43 सीटें, वह सीटें बढ़कर 70 के आसपास होती और ठीक इसी तरीके से आरजेडी की सीटें भी घट जाती। तो chirag paswan बिल्कुल नहीं तैयार हैं कि Hajipur नहीं छोड़ेंगे और Hajipur में हम चाचा को परास्त कर ही दम लेंगे। तो यह आने वाले वक्त में मालूम होगा chirag paswan गुस्से में है कि chirag paswan का फैसला क्या होता है, वे nda में रह पाते हैं कि नहीं रह पाते हैं। उनकी मुलाकात amit shah से संभव है, जो दिल्ली में चर्चाएं चल रही हैं। amit shah से मुलाकात के बाद chirag paswan को और बीजेपी को अपना स्टैंड क्लियर करना होगा, क्योंकि अब वक्त नहीं बच गया है और बहुत ज़्यादा वक्त जाया भी नहीं कर सकता है। तो बिहार में nda की सीट शेयरिंग में लोचा है और उधर महागठबंधन में chirag paswan का इंतजार है कि chirag paswan आ जाएंगे तो महागठबंधन की ताकत बढ़ जाएगी। महागठबंधन में भी सीटों का बंटवारा इसलिए नहीं हो पा रहा है क्योंकि वह nda में सीट शेयरिंग की प्रतीक्षा कर रहा है कि वहां क्या खेला होता है, कौन नाराज होते हैं, कौन खुश होते हैं और कौन सारे उम्मीदवार हैं जिन्हें टिकट से वंचित किया जाता है और क्या वे nda में nda से बाहर जाकर इंडिया ब्लॉक में आकर चुनाव जीत सकते हैं। तो ये सारे खेल चल रहे हैं और इस खेल पर हमें और आपको नज़र रखनी होगी। हमारी नज़र तो है ही, हम देश की राजधानी दिल्ली में हैं और दिल्ली की हलचल को पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि सीट बंटवारे का फैसला दिल्ली से होना है। जो कुछ होगा वो आपको हम बताएंगे। आप देखते रहिएगा Live Cities को। यदि अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल Live Cities को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिएगा और यदि इस वीडियो को आप Facebook पेज के माध्यम से देखें तो पेज को लाइक कीजिएगा, Twitter पर भी हमें फॉलो कीजिए। धन्यवाद।